कही दिनों से महाराष्ट कर नांदोल कर रहे हैं, मराठों को इत्यास दे के उनुन को बजाए है, तो मराठा आंदोल दे आपका बहुत धन्यवाद, आरक्षन, महिलाओं के आरक्षन का जो बिल है, पहले तो इस पार्लेमेंट में जितनी भी हमारी महिला रिप्रेजेंटेट प्रेजेट आरक्षन के गई है, उनका दिल से नमन करना चाहूंगी, और आज जितनी महिलाएं इस सदन में हैं, जो रिप्रेजेट कर रही है, उनका सभी का में दिल से नमन और अभी नंदन भी करना चाहूंगी, बेनिवाले बया, बया, माः मेंबर इस पीकिंग, ज़िस्तान के ईलेक्षिन है, हनुमान बेनिवाले भया, हमको सभी को पता है, जो रिप्रेजितान के बिलेक्षान, लिप शक्राइट करें हैं, बेंडि चाहिए उसका सबसे बड़ा उधारन अगर कोई देता है तो देश के प्रधान मंत्री देते हैं कि उनकी जो इच्छा उनका जो सपना है कि महिला equally में ट्रीट हूँ उनका सिर्फ भाशन में मान सम्मान ना हो उनके अधिकारों के लिए भी उनका बिल ये पार्लमेंट में आन रिप्रेजेंटेटिव बन के आई हैं सुस्मा स्वराज जी हो जैल अलीता जी हो बंगाल की अब की मुख्यमंत्री मंता बैनर जी हो और मायावती जी हो ये सभी महिलाएं अपने अधिकार से लड़कर किसी ने अभी बहुत अच्छा का कि बहुत सारे पुर्षों के सामने लड़कर महिला यहां तक पहुंचती है इसमें कोई भी गलत एक भी शब्द नहीं बहुत सारे चुनोतियों को सामना करके हम महिला यहां तक लाती है पर कई opposition के नेताओं ने अभी बोलते हो है मैंने सुना कि पहला महाराष्ट्र हो या बंगाल हो और other states में भी हमने सामन को सुना है बहुत खुशी होती है कि ऐसे निर्ने भी बड़े लीडर्स ने अपने परिवार से शुरुवात की और हमारे महाराष्ट्र में कई आरक्षन जिल्ला परिश्वत ग्राम पंचायत जितनी भी है उसमें आरक्षन हमें मिला गया है पर मेरा एक सवाल भी रहे था तो 27 वर्षों में आप ये पूर्नक क्यों नहीं कर सके मोदी जी की सरकार को सिर्फ 9 वर्ष होएं 9 वर्ष में उन्होंने महिला के लिए अधिकारों के लिए ये बिल भी लाया पेश भी किया और हम महिलाओं को ये देश की महिलाओं को इतना कॉन्फिडेंट भी है कि आ महिलाओं को अधिकार देने का काम ये पारलमेंट में किया और जिस दिन ये पारलमेंट में हम पहला दिन कदम रखे हैं जब हम मालक्षमी की पूजा करते हैं वास्तु पूजन करते हैं तो महिला से शुरुबात करते हैं भारत माता की जय बोलते हैं तो महिलाओं के नाम से नहीं नहीं की इतनी मंचा अगर सपस्च थी तो महाराष्ट्र की बात करते समय जब हम आरक्षिन की बात करते हैं तो इनको ये भी उत्तर देना पड़ेगा कि आज तक महिलाएं नहीं कभी मुख्यमंत्री का पद उन्हें कभी दिया गया नहीं उपमुख्यमंत्री का पद द इन्हों ने ये भी उत्तर देना चाहिए, अगर महिलाओं पे इतना प्यार और विश्वास है, तो आज महाराष्ट्र में, आज तक महिलाओं पे इतना विश्वास क्यों नहीं दिखाया गया, सिर्फ शदों में विश्वास, सिर्फ मतदानों के लिए विश्वास, मुझे ल महिलाओं को पोल्ट वे बीच में टोकना आपके लिए अच्छा नहीं है मुझे लगता है महिलाओं के अधिकारों की बात हो रही है तो इस पार्लमेंट हैस्टो लिसन एड आपके तरफ से तो ज्यादा सुनना चाहिए जिनोंने साथ वर्च राच किया और महिलाओं के सिर्फ मतदान का अधिकार यूस किया बाकी महिलाओं के लिए कभी कुछ नहीं क्विए पुछ नहीं पूर्मेंट लेजिए पार्लमेंट नहीं है पर्लाबरी में खड़े होके हम निरने ले सकें सर मैं इतना ही बोना चाहूंगी चार लाइन अमीद भाई भी आपे हमारे अमीद चाजी भी आपर बैठे हैं सर आप लोगों की भावना हमने साड़े चार वर्षों में ये पार्लमेंट में सबने महसूस किये महिलाओने जिस तरीके से एक नई सांचत को आपने मौका दिया हर बात अपने विचारियां रख कर हमें चांस दिया कि आगे बढ़िया हम तुमारे साथ हैं सममान तुम हो सभी मान तुम हो अभी मान तुम हो देल अपना कभी ना दुखाना उस विधाता का विधान तुम हो आपन बढ़ी रख़ूं पेलरांको आने वाले समय में बहूप का कभी में जीनियूस